अगर आप भी अपने बैंक खाते से लेन देन करते हैं तो अब आपको थोड़ा सा लिमिट में लेन देन करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपने लिमिट क्रॉस की तो ऊपर वाले भी लिमिट क्रॉस करके आपके घर नोटिस भेज देंगे। बैंकों के नए रूल आ चुके हैं जिसके मुताबिक अब आप अपना जो लेन देन है, जो आपका दैनिक लेन देन है या फिर जो आपका सालाना लेन देन है, अब वो फिक्स कर दिया गया है। अगर आपने लिमिट क्रॉस की तो फिर वो लोग भी लिमिट क्रॉस कर देंगे। अब आप एक दिन में कितना लेन देन कर सकते हैं, कितना पैसा भेज सकते हैं, कितना ले सकते हैं, फिर एक साल में कितना कर सकते हैं, एफडी आप कितनी कर सकती है, कितना उसके ऊपर ब्याज ले सकते हैं, तो सारी बातें आज आपको बताने वाला हूं। देखिए, पहली चीज तो मोस्टली इंडिया के लोगों के पास में सबसे ज्यादा जो अकाउंट है वो सेविंग अकाउंट है। सेविंग के बाद फिर जो है वो आ गया आपका सैलरी अकाउंट, देन उसके बाद में फिर आ जाता है आपका current account. Current account India में बहुत ही कम है और ये देश का दुर्भाग्य भी है, क्योंकि जितना ज्यादा करंट अकाउंट ओपन होंगे देश उतना ज्यादा अच्छा विकसित करने वाला होता है, और जितने ज्यादा सेविंग अकाउंट ओपन होते हैं उतना देश नीचे गिरता है। ये इकोनॉमिक का एक थोड़ा सा रूल है, तो फिर कभी समझाता हूँ चलो इसके बारे में। तो सेविंग अकाउंट में या फिर सैलरी अकाउंट से अगर आप लेन देन करते हैं तो अब आप सिर्फ एक दिन में ढाई लाख रुपए तक का ही लेन देन कर सकते हैं जी। एक दिन 24 घंटे के अंदर अंदर सिर्फ ढाई लाख रुपए का। और ये लेन देन कैसे गिना जाएगा, तो ये गिना जाता है अगर आपके अकाउंट में पैसा आया और आपके अकाउंट में फिर पैसा आया और आपके अकाउंट में फिर पैसा आया, आपके अकाउंट से पैसा गया, आपके अकाउंट से पैसा गया, आपके अकाउंट से पैसा गया, उसकी गणना ढाई लाख मान ली जाती है। ये नहीं है कि आपको ढाई लाख रुपए एक साथ ही किसी से लेने हैं। मान के चलो काफी सारे लोग क्या करते हैं, ये करते हैं कि भाई मैं ना तेरे फोन पे गूगल पे कर रहा हूं, तो यार आगे किसी को कर दे। अब उसने उसके अकाउंट में पैसा डलवाया, उसने आगे कहीं और भेज दिया, तो वो एक गणना हो जाएगी। तो आप जो मीडिएटर किसी के बीच में अगर आप ऐसे बने बैठे हो, वो आपके लिए खतरा बन सकती है। और अगर आप ढाई लाख से ज्यादा की लिमिट क्रॉस करते हैं, आपके घर नोटिस आ सकता है। देन यही चीज जो है वो एक वन ईयर के लिए, यानी कि एक अप्रैल से लेके और इकतीस मार्च तक अगर आपका सेविंग अकाउंट है, तब आप सिर्फ उसमें दस लाख रुपए तक का ही लेन देन आप कर सकते हैं जी। यानी कि सिर्फ आप दस लाख रुपए उसके अंदर एंट्री करवा सकते हैं, दस लाख रुपए आप कहीं पे भेज सकते हो। उससे ऊपर भी आप कर सकते हो, कोई मनाही नहीं है, लेकिन उससे ऊपर अगर आप जा रहे हो तो वो पैसा कहाँ से आया उसका पूरा पूरा का पूरा आपको ब्यौरा देना पड़ेगा। इसीलिए जो काफी सारे लोग हैं ना वो ITR भी नहीं भरते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पैसा तो कमाते हैं पर ITR नहीं भरते। ITR भरनी चाहिए। ITR एक अच्छी चीज, अच्छी चीज होती है। ITR से पता लग जाता है कि कितनी इनकम आपकी आ रही है, कहाँ कहाँ से आ रही है, उसके खर्चे वर्चे दिखा के वो हो जाता है नॉर्मल। काफी सारे लोग ये डरते हैं कि ITR भरेंगे तो टैक्स देना पड़ेगा, टैक्स लगेगा। देखो सारे जुगाड़ हैं दुनिया के अंदर, तो सारे जुगाड़ लग के आपको एक अच्छी इनकम अगर आपकी है ना, अच्छी इनकम का मतलब अगर पंद्रह लाख के आसपास भी इनकम है तो बच सकते हैं। काफी सारी ट्रिक्स ऐसी होती हैं, ठीक है। और अगर उसके बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो आप कमेंट कर दें, मैं आपको एक वीडियो बना के दे दूंगा, आपको पता लग जाएगा। जिसकी इनकम दस से पंद्रह लाख के बीच में होती है वो टैक्स से बच सकता है। हालांकि वैसे तो पांच लाख से ऊपर स्टार्ट हो जाता है, ढाई लाख तक आप सेविंग कर सकते हो, साढ़े सात से ऊपर देना पड़ेगा, लेकिन बच सकते हो। कैसे वो फिर कभी बताता हूँ, या कमेंट कर दो, मैं वीडियो बना के दे दूंगा।
तो एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च तक सिर्फ आप 10 लाख रुपए तक का अपने सेविंग अकाउंट में लेन देन कर सकते हैं। इससे अगर आपने क्रॉस लिमिट अगर की तो ऊपर वाले क्रॉस लिमिट कर देंगे। आजकल जो एक डर फैला हुआ है भैया, हर अखबार के ऊपर हर रोज ऊपर वाली हेडिंग आती है, ईडी ने फलानी जगह छापा मारा, अभी पढ़ रहा था ईडी ने फलानी के भतीजी के ऊपर छापा मार दिया, भतीजी का पैसा जो था सीज कर लिया है, कोई जेल में जा चुका है, कोई तो ईडी वाले थोड़े सक्रिय हो चुके हैं, तो ये चीज ध्यान रखें। फिर बता देता हूं इसकी गणना कैसे होगी, तो इसकी गणना भी वैसे ही होगी। मान के चलो आपके अकाउंट में किसी ने पैसा डाला, वो जुड़ चुका है, फिर आपने आगे भेज दिया, वो चला जाए, तो आपका एक दिन का वो लेन देन कंप्लीट हो चुका है। ऐसे करके आप एक साल के अंदर सिर्फ दस, दस लाख तक का ही लेन देन आप कर सकते हैं। काफी सारे लोग यही कर देते हैं, मैं तेरे अकाउंट में डाल देता हूं तो आगे गूगल पे से किसी और के यहाँ पे डाल दे, तो आगे गूगल पे से, अब उसको ब्यौरा देना पड़ेगा, उसको अपना पूरा ITR बना के रखना पड़ेगा। वहीं पे अगर आपके पास में करंट अकाउंट है तो करंट अकाउंट के अंदर ये वाली जो लिमिट है ये बना दी 50 लाख रुपए तक की। आप एक साल के अंदर, एक वित्तीय वर्ष के अंदर सिर्फ 50 लाख रुपए तक का लेन देन कर सकते हैं और इसी तरह से आपको आपकी जो लेन देन की गणना होगी वो ऐसे की जाएगी। लेकिन अगर आपके पास में क्रेडिट कार्ड है, आजकल क्रेडिट कार्ड के शौकीन भी काफी सारे लोग हैं, पर क्रेडिट कार्ड मैं बता दूं ये कैंसर होता है भाई। अगर आप क्रेडिट कार्ड रखते हैं तो आपने कैंसर की बीमारी पाल रखी है। उसके चलो फायदे हैं, ऐसी बात नहीं है, किसी चीज के फायदे भी हैं, आप कोई भी शॉपिंग कर सकते हो, 45 दिन के बाद आपको पेमेंट देना पड़ता है, लेकिन उसके जो नेगेटिव पॉइंट जो है वो बहुत ही ज्यादा हिडन, छुपे हुए हैं। और जिस दिन उसकी चपेट में आ गए ना, वो अपने सारे, अगर आप एक क्रेडिट कार्ड को 2 साल 3 साल तक अगर आप यूज कर रहे हो ना और टाइम टू टाइम उसकी किस्तें भी भर रहे हो, अच्छी बात है, लेकिन जिस दिन उसको मौका मिला वो एक तारीख में क्या करेगा, आपके सारे 2-3 साल के सारे निकाल लेगा। तो क्रेडिट कार्ड एक बड़ी भयंकर बीमारी है। अगर आप क्रेडिट कार्ड से कोई लेन देन करते हैं तो 1 लाख रुपए तक का कैश आप क्या कर सकते हैं, कर सकते हैं एक साल के अंदर, 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च तक कैश पेमेंट निकाल सकते हैं क्रेडिट कार्ड से। लेकिन अगर आप 1 लाख से ज्यादा का उससे करते हैं ट्रांजैक्शन, कैश की बता रहा हूं, जैसे एटीएम में डाला कैश निकाल दिया, तो फिर आपके घर नोटिस आ सकता है, आपको उसका ब्यौरा देना पड़ेगा कि आपने इतना पैसा निकाला तो निकाला क्यों और कहां वो लगाया है। और अगर आप, मैं बात करता हूं शॉपिंग की, तो शॉपिंग आप कर सकते हैं एक साल में सिर्फ 10 लाख रुपए तक की क्रेडिट कार्ड से। ऐसे क्या खरीद लिया भाई एक साल में 10 लाख का यार, हैं? कोई तकड़ा आदमी होगा जो 2-2.5 लाख के जूते पहनता होगा, उसके तो चलो 4 जोड़ी जूते आए, 10 लाख की लिमिट हुई। तो अगर आप 10 लाख रुपए तक क्रेडिट कार्ड से शॉपिंग करते हैं एक साल के अंदर, उसके बाद आपके घर पे नोटिस आ सकता है, हाँ भाई लल्लू लाल बता तो दे इतना क्या क्या खरीदा है, क्या क्या माल खरीदा है, क्यों खरीदा है, और इतना माल खरीदा है तो किसके लिए खरीदा है, और इतना पैसा आया है तो तूने चुकाया कैसे, तो सारी रिपोर्ट आपसे आपके घर नोटिस आ सकता है। तो आपको यहाँ पे समझ के चलना पड़ेगा। देन उसके बाद में काफी सारे लोग जो वो एफडी से भी इंटरेस्टेड रहते हैं, एफडी बनाने में। एफडी एक अच्छी चीज है, मैं एफडी को मैं खुद भी फॉलो करता हूँ और मैं लोगों को सजेस्ट करता हूँ। एफडी दी बेस्ट चीज होती है। आप एफडी बनाओ, अगर आपके पास में हर महीने एक अच्छी इनकम आती है और आप चाहते हो कि हल्की हल्की मेरी सेविंग हो जाए तो वो पैसा एफडी में लगा दो। देखो, एक तो होता पैसा सेविंग करना सेविंग करना और एक होता है एफडी में लगाना, दोनों अलग अलग बातें हैं। सेविंग अलग चीज होती है, मैं बताता हूँ। देखो, आपका सेविंग अकाउंट है, अगर आपने इसके अंदर दस हजार रुपया डाल दिया एक साल के लिए, उसके ऊपर बैंक आपको देगा तीन परसेंट से लेकर चार परसेंट के बीच में ब्याज। दस हजार रुपया रखा रहा तो, लेकिन अगर वहीं पे आप एफडी बनाते हैं तो आपको सात परसेंट से लेकर आठ परसेंट, ये अलग अलग बैंकों के रेट होते हैं। आपको एफडी यानी कि डबल डबल मिल रहा है, पैसा आपका उसी अकाउंट में है। और यहाँ से भी आप पैसा कभी भी निकाल सकते हो, एफडी से भी आप पैसा कभी भी निकाल सकते हो। तो काफी सारे लोग जो हैं वो एफडी में इंटरेस्टेड रहते हैं। मैं खुद इसमें रहता हूँ, मैं मेरा पैसा कभी भी सेविंग नहीं रखता हूँ, मैं हमेशा एफडी में रखता हूँ। चाहे मेरे पास पाँच सौ रुपये हो, मेरे पास हजार रुपये हो, मेरे पास चार हजार रुपये हो, पाँच हजार रुपये हो, एफडी बना दी, कोई दिक्कत ही नहीं है भाई, एफडी बना दो या उसकी आरडी बना दो, पैसा सेफ भी है और पैसा की सेविंग भी डबल है। तो अगर आप एफडी बनाने में इंटरेस्टेड हैं तब आप इस वित्तीय वर्ष के अंदर दस लाख से ज्यादा की एफडी अब नहीं बना सकेंगे। पहले लोग ये कहते थे अरे दो लाख किसकी बना दे, पांच किसकी बना दे, पंद्रह किसकी, अब दस लाख से ज्यादा एक वित्तीय वर्ष के अंदर आप एफडी नहीं बना सकेंगे। और अगर आप एफडी से पैसा कमा रहे हैं तो उसका चालीस हजार रुपए से ज्यादा का पैसा जितना भी आएगा उसके ऊपर अब वो आपका जो बैंक है वो टीडीएस भी काटेगा एक अच्छा खासा, ठीक है। और अगर आप सेविंग पे जो ब्याज ले रहे हैं और वो ब्याज अगर आपका सालाना दस हजार रुपए से ज्यादा ब्याज ब्याज की इनकम आती है तो दस हजार से ज्यादा आते ही बैंक क्या काटेगा, टीडीएस काट लेगा। लेकिन इस इनकम से आपकी कम इनकम बन रही है और दस हजार से कम का अगर आपका ब्याज बन रहा है तब ऐसे में आप क्या कर सकते हैं, वो पैसा वापस ले सकते हैं। यानी कि जो बैंक ने टीडीएस काटा है टीडीएस रिफंड हो जाता है, फॉर्म पंद्रह जी भरना पड़ता है इसके लिए। तो ये कुछ जानकारी थी सेविंग अकाउंट के लिए, करंट अकाउंट के लिए, क्रेडिट कार्ड के लिए और एफडी के लिए। अब आपको अपना अकाउंट जो है थोड़ा लिमिट में चलाना पड़ेगा, ध्यान रखना पड़ेगा। और लिमिट में चलाने के लिए कुछ ज्यादा नहीं करना पड़ता, बस जो फालतू जो लेन देन होता है ना उसको बंद कर दो। काफी सारे लोग मैंने पर्सनली देखे हैं जो क्या करते हैं, किसी और का उड़ता तीर ले लेते हैं। भाई किसी के पास बोला यार मैं तेरे अकाउंट में डलवा दूंगा बैंक में जाके, मैं तू किसी के यहाँ पे गूगल पे कर दे। अब उसने क्या किया, उसने अपने अकाउंट में लिया और उसने फिर आगे भेज दिया। यानी कि ये पैसा यहाँ से चल के गया तो यही है, पर इस अकाउंट के माध्यम से गया, पर इस अकाउंट में क्या बन गया, वो लेन देन बन गया। और वो लेन देन बनते ही इसकी गणना हो जाएगी कि हाँ इस अकाउंट में इतना लेन देन हो चुका है। अब इसने क्या लिया, इसने उड़ता तीर लिया है। तो ऐसा उड़ता तीर ना लें, कोई भलाई नहीं है। पैसे के लेन देन में इंसान को दो कदम फालतू ही सोचना चाहिए, दो कदम आगे ही रहना चाहिए। और पैसे के मामले में जितनी हो सके लिखा पढ़ाई करके रखनी चाहिए। अगर आप किसी को दस रुपया दे रहे हो तो ले भाई साइन कर दे, ले भाई इसको लिख के लेके चला जा। पैसे का खेल ही कुछ ऐसा है, पैसा है तो सब कुछ है भाई। और पैसा आपको पता है माँ बाप से बच्चों को, बच्चों को माँ बाप से, भाई बहन सबको दूर करवा देता। पैसा बड़ी पावरफुल चीज है। तो पैसे का अगर जिक्र आते ही थोड़ा संभल के चलना स्टार्ट कर दो। अब जो होने वाला है ना, काफी सारे लोगों के मन में ये भी आएगा, अरे हमने दस लाख से ऊपर क्रॉस भी कर भी दिया, पंद्रह लाख भी कर दिया, तो क्या आफत आ गई, दुनिया कर रही है, आफत आने वाली है।
दुनिया आज तक जो कर रही थी, अब ये देख लो, इतिहास गवाह है, इतने सालों से कभी किसी मंत्री के घर पर रेड पड़ी हुई इतनी बड़ी बड़ी, कभी भी नहीं, इतिहास गवाह है, जाके देख लो। अब इन तीन सालों के अंदर अंदर कितने लोग फंस चुके हैं और बड़े बड़े नेता लोग फंस चुके हैं। और वो तो कहते हैं ना, आज उस पार्टी का पलड़ा भारी है तो दूसरे पार्टी वाले रगड़ रहे हैं, और जिस दिन दूसरी पार्टी आ गई उस दिन उस पार्टी वाले रगड़ेंगे। तो अब ये रिवाज बनने वाला है कि एक दूसरे के ऊपर छापे मरवाओ, छापे मरवाओ, छापे मरवाओ। और वो जो छापे वाली जो आंच है ना, वो कहते हैं चने के साथ में घुन पिसेगा, वो घुन है जनता। और कहीं ना कहीं वो छींटे हमारे लोग, जो हम जैसे जो लोग हैं ना, आम लोग, यहाँ तक भी वो छींटे आने वाले हैं। तो अभी से अपना रिकॉर्ड मेंटेन मेंटेन करना स्टार्ट कर दें। और एक चीज और भी बता देता हूँ, ध्यान आ गई, कुछ लोग ये भी शानपत करते हैं, एक अकाउंट एसबीआई में डलवा लिया, एक पीएनबी में करवा लिया, एक एचडीएफसी में करवा लिया, एक एक्सिस में करवा लिया, दस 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 लाख, सारे अकाउंट आपके एक ही पैन कार्ड से लिंक हैं, एक पैन कार्ड से लिंक होते हैं सभी कार्ड, सभी अकाउंट। अगर आपने HDFC वाले से एक लाख का लेन देन किया और आपने SBI वाले से पांच लाख का लेन देन किया, तो आपका एक साल के अंदर छह लाख का लेन देन हो चुका है। ऊपर वालों को सब पता है, आपके पचास अकाउंट आपने खुलवा रखे हैं या एक अकाउंट खुलवा रखा है, ऊपर वालों को सब पता है, सब आपके पैन कार्ड से जुड़े होते हैं। अगर आपने HDFC में दस लाख की एफडी बनवा ली, SBI में पांच लाख की बनवा ली, तो आपकी पंद्रह लाख की एफडी हो चुकी है, ऊपर वालों को सब पता है। अगर आपने कभी ITR भरी है या फिर आपको नॉलेज होगी, जब आप ITR भरते हैं ना तो ऑटोमेटिक शो हो जाता है इसकी इनकम कितनी है, टोटल इनकम दिख जाती है कि इंसान की, किसकी इसने कितनी एफडी बना रखी, कितनी आरडी बना रखी, कौन सी कौन सी पॉलिसी ले रखी, टोटली सारी चीजें आ जाएगी। तो सब जो चीजें हैं पैन कार्ड से लिंक होती हैं, तो ऐसी कोई शानपत ना करे और ये ना भी समझे कि एक अकाउंट का ही माना जाएगा, नहीं नहीं, आपके एक पैन कार्ड का ये वित्तीय वर्ष का लेन देन मैंने आपको बताया है। तो अब आप थोड़ा संभल के चलिए, उड़ता तीर ना लीजिए, और उम्मीद करूंगा ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। और अगर इससे रिलेटेड कोई और जानकारी आपको चाहिए तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको बता दूंगा। तो कमेंट कर देना, उस वो टॉपिक मैं आपको रेडी करके दे दूंगा, जो भी मेरे पास जानकारी होगी आप तक जरूर पहुंचाऊंगा। तो thank you, thank you my dear. ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी इसको लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, नहीं अच्छी लगी इसको डिसलाइक कर लीजिए। मेरे से संपर्क करना है या किसी और चीज़ के बारे में जानकारी लेनी है तो डिस्क्रिप्शन में मेरे लिंक मिल जाएंगे, व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, कॉलिंग नंबर मिल जाएगा, इंस्टाग्राम की आईडी मिल जाएगी, फेसबुक आईडी मिल जाएगी, कहीं से भी जाके आप मेरे से संपर्क कर सकते हैं। Thank you, thank you my dear.